जेल का अंधिर्शन किया है क्या है पुरा मामला जाते हैं सर उत्य प्रदेश में जेलों के इस्तिदी को शुदारने के लगातार प्रयास हो रहे हैं क्या अभी आपने यहां विजिट किया क्या रहा पुदा विदल किया है यहां के शंतिया बहुत बड़ी है टो युवाही क्यों है यह विचार करके हमने युवाहं के साँ सब्सरू किया और संबाद में उनको परिवार से कनेक्ट किया क्या आप आपको जहल में आने के बाद एक स्षेटी गलती के Innerum का पढ़नाि और फाइस votants Car करते हैं आपनी गल्ती का एसास करते हैं और उसनमें शंकला भीकरते हैं कि आज दुबहरा नया पालजका के मात्यस हसे बाहर जाति ये तो इनले करेंगे practically is अमारा है कि युवा सब्सक्राइब के लिए कौष्र विकास से जोड़ा है कहीं निकरी शुरोजगार से जोड़ने का हमारा प्रयास है इसमें ही हम नहीं लगें मारी मुखमंतरी की पेड़ना से तमाम इस जेल है जहां पर क्याजिव की संख्या अधीक है जिलों में सुविधाएं अभी बहुत कम है इसको लेकर के सरकार क्या का पर यह बात निश्यत ह है क्योंको जेल है हमारी समय है बहुत सी जेल है ज़ित अधार से बनी थी दस जिले इसे हमारे ज्रेल नहीं है वहम नहीं है जो होनी जाए जहां जेलों में जगह है वहां बेर्के बना रहे हैं सांसर दरविकिश्ण मेरा साथ सर तमाम जेलों में जो माफिया अपरादी थे पंस सालों में खुद जेल के अंदर चले गए या सरकार ने फेज़ दिया है जब आप जेलों में जाते हैं बात करते हैं तो ऐसे लोग जो अपराद से जुड़े थे आज क्या उनकी आप भीती ह मंतरी जी ने सही कि जेल इसलिए भर जा रही है क्योंकि सारे माफिया खोदी जेल में चले जा ह्रही थे हैं लस्य स्रणी सरेंडर तीं अपना чुरम कबूल करके अब जेल में इतने भर गया है तो उसकी दिक्कत है और बाकी यही किया आज मंतरी जीनियु का अच्छी भी ब मैंने भी समझाया कि आवेश गुस्सा ही बरबाद करता है गुस्से को कंट्रोल करिएगा पढ़ाई लिखाई जरूरी है कुसंगती न रहे परिवार का सोचिए क्योंकि आप तो जेल जाते हैं पूरा परिवार जेल में रहता है इनोंने बहुत अच्छी बात कही आप लोग मुफ्त की रोटी आप लोगों को मिलती है जो भी है कुछ करना लेकिन आपका परिवार समाज से पूरा बरबाद हो जाता है समाज उनको कैदी बना देता है तो यह बहुत अच्छी आज बात आप से मिली और बहुत अच्छी एक सीख भी हमको भी एक माइंड के लिए साइकलोजिकल ट्रीटमेंट हम लोग ने मिलके किया विधायक जी ने भी अच्छे से साइकलोजिकल ट्रीटमेंट किया और आते रहना चीए मुझे आज पहली बार मेरा इंटराक्शन हुआ एक पूने के जेल में हुआ था यहरवडा में आज यह गोरखपुर में हुआ जेलों के सुधार के लिए लगातार काम कर रही है उसी काम को देखने के लिए कैदियों से बात करने के लिए आज उत्रप्रते सरकार के कारागार मंत्री और गोरखपुर के सान साथ गोरखपुर जेल पहुंचे थे और से तर्पिन का मनना है कि जेलों में जो कैदी है उनक